हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Ram Chandra Prajapati आप सभी लोगों का आपके अपने channel R S online zone में स्वागत करता हूं। अगर आपने Reliance Nippon से कोई लाइफ इंश्योरेंस का पॉलिसी लिया हुआ है और उस पॉलिसी का प्रीमियम आपने टाइमली जमा भी किया हुआ है, लेकिन किसी कारणवश उसका प्रीमियम का रिसिप्ट आपके पास नहीं है या आपसे कहीं मिस हो गया है, तो दोस्तों मेरा वीडियो इसी के ऊपर है। मैं आज आपको अपने वीडियो में यह दिखाऊंगा कि किस तरीके से Reliance Nippon life insurance के पॉलिसी का consolidated premium receipt download करते हैं। अगर हमारा वीडियो देखने के बाद हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। अगर आपको हमारे वीडियो से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए। मैं पूरी कोशिश करता रहता हूं आप सभी लोगों के सभी सवालों का जवाब दे सकूं। चलिए दोस्तों, अब आपको हम वीडियो के माध्यम से दिखाते हैं कि किस तरीके से आप Reliance Nippon life insurance का consolidated premium receipt download किया जाता है। सबसे पहले आपके computer या मोबाइल में जो भी ब्राउज़र उपलब्ध है उसमें गूगल ओपन कर लीजिए। उसके बाद इस बॉक्स में Reliance Nippon लिख के सर्च करिए। सबसे ऊपर Reliance Nippon life insurance के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, इस लिंक पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद क्रॉस पे क्लिक करके इस नोटिफिकेशन को हटा दीजिए। उसके बाद लॉगिन वाले टैब पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ड्रॉप डाउन आएगा, उस ड्रॉप डाउन में से कस्टमर वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। इस तरीके से एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। फिर ओके पे क्लिक कर दीजिए। फिर साइन इन वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। इस बॉक्स के अंदर आप अपना क्लाइंट आईडी या पॉलिसी नंबर भर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ी देर डाउनलोड होगा। पेज जब डाउनलोड हो जाएगा तो एक बॉक्स और ओपन हो जाएगा। इस बॉक्स के अंदर अपना पासवर्ड भर दीजिए। उसके बाद साइन इन पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ी देर प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद आप अपने लॉगिन वाले पेज में लॉगिन कर जाएंगे। फिर माई सर्विसेज वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए।
उसके बाद ई स्टेटमेंट वाले टैब में कंसोलिडेट premium receipt वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपके पॉलिसी का डिटेल आ जाएगा, क्लाइंट आईडी, पॉलिसी नंबर, ये सब आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। उसके बाद इस टैब में आप अपना फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लीजिए, जिस फाइनेंशियल ईयर का आप consolidated premium receipt download करना चाह रहे हैं। ईयर सेलेक्ट करने के बाद सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको अपना policy number, policy product name, email ID, mobile number, statement date, ये सब चीज़ें आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। आप अपने पॉलिसी नंबर से इन सबको मैच करा लीजिए। इस टैब में अगर आप पॉलिसी को अपने ईमेल पे सेंड करना चाहते हैं तो सेंड पे क्लिक कर दीजिए। पॉलिसी को सेव करना चाहते हैं तो सेव कर दीजिए। अगर देखना चाहते हैं तो व्यू वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। व्यू वाले टैब पे क्लिक करते ही आपके स्क्रीन पे उस ईयर का कंसोलिडेटेड प्रीमियम सर्टिफिकेट आ जाएगा। इसको आप कहीं डाउनलोड करके रख लीजिए, साथ ही साथ प्रिंट करके भी रख लीजिए, जो आपके कभी भी काम आ सकता है। दोस्तों, आशा करता हूँ मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आपने हमारे वीडियो को देखा और अपना बहुमूल्य समय दिया, उसके लिए आप सभी लोगों का हार्दिक आभार और धन्यवाद।